रामलीला कला मंचन के दौरान हवा में फायरिंग करने वाले फरार अभियुक्त को सुजानपुर पुलिस ने देर रात गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने के बाद उसे न्यायालय में पेश किया जाएगा। मामला थाना सुजानपुर की पंचायत रंगड़ का है, जहां 28 अक्टूबर को रात्रि जब रामलीला का आयोजन चल रहा था। आयोजन के बाद लोग घर वापस चले गए, लेकिन जो रामलीला के कलाकार थे वे रामलीला कला मंच पर ही सो गए। देर रात निकटवर्ती गांव के दो लोग एक गाड़ी में बैठकर आए और रामलीला कला मंच पर सोए हुए कलाकारों को डराने धमकाने लगे। इस दौरान दोनों युवाओं ने करीब 3 फायर हवा में किए और कलाकारों के साथ गाली गलौज करने के बाद मौके से फरार हो गए। संबंधित मामले की सूचना जब थाना में पहुंची तो सुजानपुर पुलिस ने अगले ही दिन तत्काल कार्रवाई करते हुए मामले में शामिल दो युवाओं में से एक व्यक्ति को पकड़ लिया, जिसके ऊपर मामला दर्ज कर न्यायालय में पेश कर हिरासत में ले लिया गया था। लेकिन दूसरा युवक मौके से फरार हो गया, जिसकी तलाश लगातार सुजानपुर पुलिस कर रही थी। मध्य रात्रि सुजानपुर पुलिस को फरार युवक की सूचना मिली, जिसके बाद सुजानपुर थाना प्रभारी सुभाष शास्त्री ने हेड कांस्टेबल अनूप कुमार की अगुवाई में एक टीम का गठन किया और फरार युवक को पकड़ने के लिए भेजा। हेड कांस्टेबल अनूप कुमार ने गोपनीय तरीके से घटनास्थल पर जाकर फरार युवकों को पकड़ने में कामयाबी हासिल की। हेड कांस्टेबल अनूप कुमार की माने तो रंगड़ रोड पर आरोपी युवक पुलिस को आता देख भागने लगा। उस दौरान उसका पीछा किया गया, जिसके बाद उसे मुख्य रोड पर पकड़ लिया गया। थाना प्रभारी सुभाष शास्त्री ने बताया कि आरोपी फरार युवक को पकड़कर न्यायालय में पेश किया जा रहा है। आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उधर जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर कार्तिकेय गोकुल चंद्र ने बताया कि आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देने वालों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। उधर सुजानपुर पुलिस की इस कार्रवाई से लोग काफी खुश हैं।